हेलो एवरिवन आज हम लोग बनाएंगे निहारी मगर इस बार हम यह नहीं कहेंगे कि निहारी बनाना बहुत आसान है चले देखते हैं उसके लिए हमें क्या इंग्रीडियन्स की जरूरत है यहां करीब हमने छे ब्याज लिए आप देख रहे हैं आप भी ले लीजेगा एक क कुकर चड़ः में तीन चम्मच भर देल डाल यहां कि निहारी में टोड़ा तैल जादा ही डालता है वसी तो नहारी बनाना वाए बहुत आसान है और चले यह नह प Robertsल्त क है लेशन का पानी डाला है लेसन का पानी क कैसा बनता है आप एक का्टरी में पानी लिए उसमें थ बड़ी लाइची और तेज़ पत्ता है ये हमारा ये गरम मसाला है तो चले हमारा तेल भी अच्छे से हलका नर्म हो गया है ठंडा हो गया है थब से पहले हमने तेज़ पत्ता डाल दिया है फिर बाकी की सारे गरम मसाले इसमें हमें डाल देना है इसको कुछ अच्छे से यहा तो चलें देखते हैं, अब हमने क्या करना है? Isके बाद हमारी प्यास जेकिये हैं, आप आप ए प्यास हो गई है, फयानके बाद हमने के बाद आधा किलो मटन का गोश्ट लिया है, यह अद्ले का ही जो गोश्ट होता है उसे ही निहारी बन दिया का उसे ही दो जा इसमें नल् यहां पर हम इसे खुब अच्छी देर मिक्स करें ताकि लाहसुन अद्रग का जो पानी है वो सूप जाए इतनी बुनाई की जाए कि इसका पानी बहुत सफर है इदार हम एक कटोरा दही ले लेंगे दही में पानी कोशिश कियेगा कि ना रहे तो इसके बाद हमें क्या करना ह हमें एक चम्मच हल्दी लेना है और करीब हम यहां पर दो चम्मच हो गई है हमारी हल्दी धनिया तीन चम्मच हमें धनिया लेनी एक चम्मच मिर्च लेनी मिर्च आप अपने टेस्के साब से ले लिजेगा यहां मैंने अपने टेस्के साब से लिया फिर इसको हमें बहुत मिक्स कर देना है अब इसको भी हमें तब तक भूनना है जब तक के दही अपना पानी बिलकुल सुखा ना दे ठीक है इसे बूनने में थोड़ा टाइम लगेगा मगा कोई मसला नही तभी तो नहारी बनेगी टेस्टी जल्दी बन गया तो क्या मसला हुआ देखिए तेल भी ह हमारा बिलकुल अच्छे से उपर दिखने लगा यानि की दही का पानी हमारा बिलकुल सुख चुका है बस इसी स्टेश पर आप चाहें तो कुकर में पानी डाल कर धकन लगा लिए गोश बन कर करें नहीं तो आप इसे खुला भी पकाईए अगर आपके पास वक्त हो तो मे करीब मैंने 5-6 सीटी ली तो मेरा गोश बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया था चले अब हमें करना क्या है एक बाउल में हमें आटा ले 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 है बहुत स्रूंग नहारी में बेसन डालते है तो आपको बताएं नहारी में बेसन या कॉन फ्लोर बिलकुल नही डलत है और पानी को हमें तब तक यहां पर चलाते रहना कि उसमें एक भी लंस नहीं बतना चाहिए आटे का या मसाले का इस तरह से उसके बाद जब बहुत अच्छे से घुल जाए तो करीब आधा चमच हमें इसमें पिसीवी काली मिर्च डालना चाहिए काली मिर्च का टेस्ट खोल लिया है अब देख कें है कि यहां क्या है अब कोकर को थोड़ तिर्चण करके इसको इस तरह से आपको यह तोटील को ग्रॉओा गाँ जाता है तो इस रूद को हमें अलग कर देना है इस गोश्ट से तो रोगर हमारा बाद में एस्तमाल में आएगा और यह दिखे हमन क्यों युम निकाला ये भी हमाभी आपको बताएंगे क्यों कि युकि इसमें डालने के बाद कि एक कारीब भांट शयम निकालाईं अगि अब जाएं। रहना है और वह जाएं करीब थहください तक इस तरह से देखिए एक भी लंस हमारे शोरवे में आपको नहीं दिखाई पड़ा है अब यह देखिए है बिल्कुल इस तरह से आपको भी चलाती ही रहना है यहां चलाने के बाद हमें क्या करना है कि पांच मिनट तक लो फ्लेम पे हम इसको पका लेंगे पांच मिनट हम अब आपको पांच मिनट करता है कि पांच मिनट रखना है वैसे थोड़ा ठंडा होगा तो और गाड़ा अभी बहुत ही ठीक है इतने ही ग्रेवी हमें रखना था तो हमारी बिल्कुल तयार होगी और इसको सर्फ करने के लिए हमने यहां हरी मेर्च धनिया और अद्रक के कुछ जूलियन कर्ट्स में कुछ पीसे काट लिया है वो ड़न लेगी उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर रता है अब चलें फाइनल हमें यहां क्या करना है एक हमने यहां पे देसी घी एक चमच ले लिया है देसी जी को जब थोड़ा वो मिल्ट हो जाएगा हम इसमें डा इसकी वज़े से इसमें बहुत ही खुबसूरा सा टेस्ट आएगा यह देखिए हमारी निहारी बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है आप जब बनाएंगे ना तब आपको इसका टेस्ट पता चलेगा फिर आप कहेंगे वाह शांदार किचिन ने कितना टेस्टी निहारी सिक अब देखते हैं कि हम इसे सर्फ कैसे करते हैं निहारी हमने अपनी बिल्कुल रिशाउट कर लिया है और जो हमने यह तीर निकाला ते ने अब उस तीरे को हमें उपर से ही डालना य Almost आ इस तरह से आ उपर से आप अपर से रह Tीरे को निहारी आप रिकम को टालते रही है त का टेस्ट बहुत अचा आता है और नीबू के साथ जब आप खाएंगे तो फिर बहुत ही मज़ा आएगा वैसे निहारी जो है में कोल्चे के साथ खाए जाती है अगर आपको कोल्चे की रेसिपी चाहिए हो तो आप मुझे कॉमेंट कीजेगा तो मैं आपको इसको रेसिपी को भी दे दूँगी और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, शेर, कमेंट और सब्स्राइब कीजे थैंक यू